हालो दोस्तों कैसे है सभी लोग बढ़िया बचो इन पिछले कुछ दोस अफता हमें बच्चों के काफी फोन आ रहे हैं बच्चे आके मिल रहे हैं पूछ रहे हैं कि सर रीपीट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए यार इस वीडियो में मैं बाकि किसी चीज या दूसरे लोगों के मन में हो सकती है कुछ लोग मेरे पास आ रहे हैं इसुट में बाकि फेकल्टी को पूछ रहे हैं यह सब के राय ले रहे हैं और डिसाइड कर रहे हैं क्या करना है क्या नहीं करना है वैसे काफी सारे बच्चों के मन में भी यह डाउट होगा कि सर रिपीट करना जैंद झाछाइए कि नहीं करना चाहिए कि उसकी बैसिस में depending है उसकी बैसिसने कर सकते हैं कि क्या करना चाहिए बद्चों एक सिंपल सा, एक थॉट प्रोसेस हैं कि आपका दो साल पर्फॉर्मंस कैसा था आपके फ्जिक्स, chemistry biology में individual classes है तो individually ये कैसे थे और इनका जो total किया था आपने जैसे PCB tracker के बारे में हम हमेशा बात करते हैं सीथरी में जो हमेशा follow होता है हर बच्चा follow करता है PCB tracker PCM tracker करता है तो repeat करने वाले जो बच्चे है पहले तो ये analyze करो कि आपके पिछले साल के scores कैसे थे और वो किस वज़े से थे हर चीज के लिए कोई तो एक वज़े होती है तो उसका एक पहले analysis करना चाहिए बच्चो सबसे पहली बात है कि आपके वो scores अगर अच्छे नहीं थे तो क्यूं नहीं थे और अगर आप अभी repeat करना चाहते हो और अगर अपने start किया है तो वो गलतिया मत करना जो आपने पीछे की हुई थी इसके आगे वो गलती नहीं होनी चाहिए नहीं तो आपके results भी repeat हो जाएंगे तो मैं हमेशा कहता हूँ बच्चों से कि repeat में हर चीज repeat करना है except mistakes mistakes को repeat नहीं करना है बच्चा क्योंकि mistakes repeat करोगे तो result भी repeat हो जाएगा ठीक है तो वो एक घंटा भी आपको एक दिन के बराबर लगता है तो wait मत करो उसमें आपका बहुत ज्यादा time चला जाएगा जैसे कि काफी लोग बोलते कि answer के आएगा तब decide करेंगे या result आएगा तो उसके बाद decide करेंगे या उसके बाद decide करना या आज decide करना एक ही बात है क्यों क्योंकि जब result के बाद answer की के बाद आप decide करोगे देखो chemistry के answers है physics के answers है या bio के answers है change तो नहीं होने वाले व्यार concept वही है तो answer तो वह रहने वाले थोड़े बहुत 2-4 question आगे पीछे हो सकते इतना तो मैं मानता हूँ आप भी मानते हैं तो फिर क्यों wait करना है answer की के लिए या preparation start किया है because अपना जो PCB का batch चुरू हुआ है जो individual chemistry का चुरू है वो 25 और 1 अगस्ट से शुरू हुआ है तो मुझे यह चीज आप से पूछनी है कि delay क्यों करना है जिसमें आपका सबसे important कीमती समय जाने वाला जिन बच्चों को 250-400 के बीच में marks आ रहे हैं अगर आपको ऐसे लगता है कि मैं बहुत जादा efforts put करके और जादा कोशिश करके मेरा result enhance कर सकता हूं और जादा efforts डाल सकता हूं अच्छे mentors के साथ काम करके वो चीज बदल सकता हूं जो पहले कभी नहीं आई तो आप आज से आ हो सकती है मार्स के basis पे कि जिने 400-500 के बीच में marks आ रहे हैं यह बच्चे जिन्होंने महनत की हुई है यानि 400-500 तक जाना है यानि इन लोगोंने महनत की हुए exam में कुछ तो गडबड हो गई preparation में छोटी मोटी जो mistakes है वो हुई होगी इस वजए से आपके यह marks आ गए है तो आपके मन में अगर दुविदा है अक्या करना चाहिए 400-500 के बीच में marks आ रहे है तो sir यह दुविदा है कि करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए मेरे marks बढ़ेंगे कि नहीं तो सबसे simple बात है बेटा you are very close to your results राइट हां उतना close नहीं है जितने 500 प्लस वाले बच्चे है लेकिन 400 प्लस स्कोर आना इसका मतलब है आपके हर सब्जेट के चाप्टर अच्छे है बस आपका ना जो प्रैक्टिस वाला पार्ट है वो कहीं पर missing है concept अच्छे थे इसलिए 400 प्लस आगए नहीं तो नहीं आ सकते थे तो आप लोगों को क्या करना है आपके mentor से ये चीज़ करनी है कि sir मेरे concepts मेरे ये chapter का list है chemistry के for example chapters निकाली ये 30 chapters है 30 chapters में मेरे ये ये chapters बहुत अच्छे है इन chapters में मेरा काम नहीं हुआ है तो मैं अगर repeat करता हूं तो मुझे कौन सी चीजों पर focus करना चाहिए जो कम है उन चीजों को बढ़ाओ या उन्हें enhance करने के लिए क्या कर सकते है वो चीजे करो यानि जिसमें आपके marks कम है जो chapters नहीं आते टीचर के पास जाओ और बोलो कि सर मेरे ये chapters cover हो सकते हैं क्या वो आपको मशवरा देंगे सला देंगे कि बटा करो कर सकते हो अगर अच्छे mentors आपने चूज किये तो अच्छे mentors चूज करना ये बड़ी एहमियत रखता है आपके repeat करने के लिए because आपका अभी जो ये गलती आपकी वापस दोबारा आपको कम marks की तरफ ना ले जाए ये precaution आपको रखना है कि उन mentors को चूज करो जिन्होंने प्रूव कर रखा है बहुत सालों से जो काम कर रहे है बच्छों के ऊपर बहुत सारे efforts लिए है और जो अभी भी प्रूव कर रहे है कि वो बच्छ 500 प्लस के लिए क्या करना चाहिए सर्फ 500 टू 550 के 560 के बीच में marks आ रहे है तो गिवप कर देते हैं बच्छे याद रखना है यहां तक साधारन लोग नहीं पहुंचते याद रखना मेरी बात आपने अगर 500 प्लस marks लिये है तो इसका मतलब है कि और eligible for repeat और आप डॉक्टर बनने के लिए eligible हो बस कुछ चीजें कम पड़ गई जिनकी जरुरत थी और जो neglect हो गई आपके preparation में तो याद रखना है इस बार सूत समेत यह सारे marks को आपको वसूल करना है ठीक है तो हर category के लिए आज का discussion था 250 या 200 प्लस to 500 तक जो बच्चे है जिनके marks आ रहे है उनके में और ज्यादा information अगर चाहिए और ज्यादा चीजे अगर आपको discuss करनी है तो comment box में comment कीजिए इस वीडियो के comments में comment कीजिए और हमें बताइए कि आपको कौन से या किस तरह के वीडियो चाहिए या आप ऐसी चीजों के लिए personal counseling के लिए भी C3 office आ सकते हो So thank you, bye bye